कामयाबी के साथ अगर इंसान के अंदर विनम्रता आती है तो उसका व्यक्तित्व तो कई गुना ऊँचा हो जाता है उसकी आ, उसके काम से ज़्यादा। लेकिन अगर आप वही कामयाबी अगर आपके सर पे चढ़ जाती है तो फिर वो पतन की ओर ले जाता है। नमस्कार हिंदुस्तान स्वागत आपका मेरे चैनल Nandini's Way में। आ, सबसे पहले तो मैं आज नमन करना चाहूँगी उस देवभूमि की क्योंकि मैं आज बात करना चाहूँगी उत्तराखंड के बारे में ही। जय देवभूमि उत्तराखंड। वहाँ के एक यूट्यूबर है सौरभ जोशी। बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है ऐसा लोगों का कहना है। खैर हमने उनका नाम अभी सुना है जब अचानक से विवादों में आ गए हैं। उनका कहना है कि उत्तराखंड को लोग मेरे नाम की वजह से जान रहे हैं। बाईस साल का एक बच्चा इसने बहुत कामयाबी हासिल कर ली यूट्यूब में। हमें बहुत खुशी है कि वो उत्तराखंड से है। इतनी छोटी उम्र में उन्होंने इतनी कामयाबी हासिल कर ली है, लेकिन शायद कामयाबी उनके सर पे चढ़ गई है। मैं यही कहूँगी वक्त है अभी भी वो समझ जाए, उनके लिए सीखने की बात है। आ, कामयाबी अगर अहंकार लाता है तो पतन होते है। अगर कामयाबी आपके लिए के साथ आपके अंदर विनम्रता आती है तो आपके व्यक्तित्व को चार चाँद लगा देती है। आप आसमान की उस बुलंदी पे पहुँच जाते हो जो आप लोगों के दिमाग में पीढ़ियों तक रहते हो। सौरभ जोशी का ट्वीट आजकल बहुत ज़्यादा विवाद में है और उत्तराखंडी लोग बहुत ज़्यादा गुस्से में, उत्तराखंड के अलावा और जगह भी लोग इस सौरभ जोशी से बहुत ज़्यादा खुन्नस खाए बैठे, बहुत गुस्से में है, क्योंकि उन्होंने कहा कि उत्तराखंड को मेरी वजह से पहचान मिली है। कई महापुरुषों ने जन्म लिया है उत्तराखंड, और उत्तराखंड किसी और के नाम के मोहताज तो है ही नहीं, किसी और के नाम की पहचान बने। उत्तराखंड देवभूमि है, उसको ज़रूरत नहीं है किसी और के नाम के सहारे की पहचान बनने की। जय जय हो बदरीनाथा, जय काशी केदारा, जय जय हिमालय। बेहद खूबसूरत वादियों के बीच में बसा हुआ उत्तराखंड। मानते हैं बहुत दिक्कत है वहाँ पे, लेकिन बच्चा कितना भी आगे पहुँच जाए वो हमेशा ये कहता है कि मैं उस माँ का बेटा हूँ। मैं सौरभ जोशी को सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगी कि खूब कामयाब हो आगे, ये आपके लिए छोटा सा सबक है। हालाँकि उन्होंने कहा कि मेरे कहने का मतलब वो नहीं था, मैंने गलत नहीं बोला, लेकिन आपका कहने का तरीका बहुत गलत था। यही छोटी छोटी चीज़ें आगे जाती हैं कि अहंकार सर पे चढ़ जाता है, फिर जो है पतन के रास्ते तैयार होते हैं। आपने बहुत कम उम्र में बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली, एक खुशी की बात है हमारे लिए भी, क्योंकि आप उत्तराखंड से हो। देश के कहीं किसी भी कोने में आकर एक बच्चा एक छोटी उम्र में अपने बलबूते कामयाबी हासिल करता है तो फिर उसका नाम हर तरफ़ गूंजने लगता है और सबको गर्व होता है। लेकिन हमारे कुमाऊं में एक कहावत है ना, जितना मैंने सौरभ जोशी के बारे में अभी पढ़ना शुरू किया है, उनके बारे में मैंने जाना आ, उनका ये कहना है कि उत्तराखंड को मेरी वजह से पहचान मिली। लेकिन जब मैंने उनके बारे में पढ़ा तो वहाँ पे उनके बारे में ये लिखा गया था कि बहुत गरीब घर से था और रोटी तक मुश्किल से मिलती थी, आज करोड़पति बन गया वो घर। तो मैं कहना चाहूँगी बेटा आपको कामयाबी के आपके सर पे चढ़नी नहीं चाहिए। कामयाबी के साथ विनम्रता बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे कुमाऊं में एक कहावत है ना, अगर आधी रोटी खाने वाले को पूरी रोटी मिल जाती है तो फिर अपनी औकात भूल जाता है। आप कैसे भूल गए कि आप उस देवभूमि उत्तराखंड में है जिसे लोग नाम सुन के ही प्रणाम करते हैं, नमन करते हैं उस देवभूमि को। अच्छी बात है आपके जैसे और लोग भी आपसे प्रेरित होके आगे काम करें, अपना नाम कमाएँ। लेकिन वो ये तो नहीं कहेंगे कि उत्तराखंड को मेरी वजह से नाम मिला। इससे आपने एक तो उन महापुरुषों का अपमान किया है। कितने महापुरुष, कितने बड़े बड़े लोग और हैं जो जिनकी वजह से उत्तराखंड का नाम ऊँचा है। उन्हें वो और वो कभी ये नहीं कहते, वो कहते हमें गर्व है, हम उत्तराखंडी हैं। कभी भी आ, कामयाबी के साथ अहंकार नहीं आना चाहिए। अगर ये शुरुआत है, अगर आपने अपने आप को अभी रोक लिया तो आप बहुत कामयाब होगे, बहुत आगे जाओगे, बुलंदियों को छुओगे। अगर यही अहंकार रहा तो आप पतन पे जाते हुए आपको बिल्कुल देर नहीं लगेगी। इसलिए कामयाबी के साथ विनम्रता लाओ अपने अंदर, जो बहुत ज़रूरी है, ताकि लोग ये ना कहें कि कल तक रोटी नहीं मिलती थी, आज अपनी औकात भूल गई। कई तरह के लोगों गुस्से में लोगों ने कई तरह के कमेंट किए हैं आपके लिए। लेकिन मैं मानती हूँ कि अभी आपकी उम्र बहुत छोटी है, बहुत छोटी उम्र में आपको कामयाबी मिल रही। चाहे आपने गलती से की बोला, चाहे आपने जानबूझ के बोला, आपके शब्द बहुत गलत थे। ये अहंकार का संकेत है। इसलिए विनम्रता लाओ अपने अंदर और भगवान आपको बहुत कामयाबी दे। देवभूमि उत्तराखंड और देवभूमि उत्तराखंड के जितने भी इष्ट देव हैं सब आपके ऊपर आपको सद्बुद्धि दे और आपको और कामयाबी दे। विनम्रता लाओ, अहंकार नहीं। जय देवभूमि उत्तराखंड। कामयाबी के साथ इंसान के अंदर विनम्रता आना बहुत ज़रूरी है। अहंकार हमेशा पतन का कारण होता है। सौरभ जोशी को लेके जिस तरह की का विवाद आजकल हो रहा है, अभी मैं यही कहना चाहूँगी कि बच्चा समझ कर एक बार इसको माफ़ तो किया जा सकता है। उन्होंने बहुत छोटी उम्र में बहुत कामयाबी हासिल की है। हो सकता है गलती से बोला हो, हो सकता है सच में अहंकार हावी हो गया हो, वजह जो भी हो, एक बार तो माफ़ी का हकदार है ही है। और बाकी अगर आपको मेरे विचार अच्छे लगते हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा मेरे वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाली वीडियोस की जानकारी के लिए घंटे आइकन प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार।